लगनों के सेरपूर थाना शेत्रिक के नरहयप पुर गाउं के पास में कार अनियंत्रत होकर नाले में गर गई खटा की सूशना पाकर मौके पर पहुंची सेरपूर पुलिस ने नाले से कार को बहार निकाला तो वहीं कार में फसे पांच लोगों को अस्पताल पहुंचाय गया जहां डॉक्टर्स ने चार लोगो को मुरत घोशुत कर दिया जबकि एक हाल को इलाज के लिए ट्रोमा की जा रही है अब को तरह लखनों के नरहेपुर गाउं के पास में पूरा हाथसा हुआ है जहां पर नाले में अन्यंतरत कार गिर गई है जुसको देखते हुए जो है चार लोगों की मौत हो गई है तो ही एक का जो है इलाज लगा था अरुज़ारी है तस्वीर आप इस समय देख सकते हैं कार की बहुत बुरी इस्तथी जो है कार की समय देखी जा सकती है लखनों के नरहेपुर के पास में पूरा हाथसा हुआ जहां अन्यंतरत होकर कार नाले में जा गिर जिसके बाद में चार लोगों की दर्दनाक मौत हो गई है तो ही एक गायल का इलाज जो है जारी है तो यह आपको उता है एक गायल को ट्रॉमा सेंटर रेफर किया गया है जो हाँ पर लगातार डॉक्टर्स के निगरादी में इलाज जारी है इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे संबाद आता है जैत रिपाथी लखनाउ से फोन लाइन पर जुड़ चुके है अज देखिए कि अन्यंतरित कार जो है नाले में जा गिरी जिसको देखते हुए चार लोगों की मौत हो गई है तो ही एक घायल के हुआ कि साहपूर थाना चेतर में ये नरहरपूर गाओं था जहां पर अन्यंतित होकर ये कार गिर गई और जिसमें आपको पता दें कि इस तरीके से मौत हुई उसके बाद से आज सुबह की अगर हम बात करें तो इस्पेक्टर सुनिल कमात तिवारी जो हैं पुलिस टीम क के लिए कारवाई के लिए उसमार्टम के लिए कारवाई के लिए ये भी ये घय दिया गया है सात्थिता इत अब बता दें कि ये जो जा रही तो वर्म करिटार लेकिन अभी कंभीर है उसका इलाज चला है और अगर इस गाड़ी की बात की जाए तो जिए गाड़ी थी वो कहीं न कहीं सरकारी नंबर की थी जिसको ड्राइवर अमर नाथ ने निलामी में खरीदा था और इस घटना को लेकर अगर बात करें तो उत्तर सदेश के मुख्यमं हैं कि ऐसी घटनाएं दुखत हैं और जिसको लेकर लगातार अभी भी पूरी तरह से वहां पर और भी जाच चल लई है कि किस तरीके से यह नियंते पर किस तरीके से गाड़ी गिरी और क्या लोग और जिस तरीके गंभीर है उसका इलाज चलना है जीजे आपका बहुत बह अंकारी हमारे साथ साचो करने के लिए